जय हिंद दोस्तों, तो कैसे हैं आप लोग। तो आज हम लोग बात करने वाले हैं Vivo IPL के बारे में। तो इस लीग का मैच नंबर 51 होने वाला है जो कि राजस्थान वर्सेस मुंबई के बीच में खेला जाएगा कल शाम साढ़े सात बजे। तो मैं इसी मैच की आज 100% विनिंग एनालिसिस और प्रेडिक्शन इस कंप्लीट वीडियो में देने वाला हूं, जिसके मदद से आप 100% winning team बनाकर 100% विनिंग कर सकते हैं fantasy ऐपों में दोस्तों। तो पूरे वीडियो में बने रहेंगे। तो वन बाय वन में क्या मिलने वाली है इस वीडियो में पहले वो जान लीजिए। तो दोस्तों पहले तो आपको पिच रिपोर्ट मिलेगी, पिच कैसा बिहेव करेगा, बॉलिंग को फेवर करेगा या बैटिंग को फेवर करेगा, कितना स्कोर बनेगा वो बताऊंगा दोस्तों। और इस, इस पिच पे किनका रिकॉर्ड्स अच्छा है, किनका स्ट्राइक रेट अच्छा है, कौन से बैट्समैन अच्छे हैं, कौन से बॉलर अच्छे हैं, किनका इकोनॉमी अच्छा है, सारा कुछ दोस्तों डिटेल में बताऊंगा। उसके बाद मैं टीम कंपेरिजन बताऊंगा दोस्तों, टीम कंपेरिजन बताऊंगा जिससे आपको फ़ायदा मिलेगा कि कौन से टीम से आपके ज़्यादा प्लेयर खेलेंगे आपके ड्रीम टीम में। उसके बाद दोस्तों मैं यहाँ पे Playing 11 बताऊंगा दोनों ही तरफ से, और प्लेयर स्टेटस बताऊंगा, कौन से प्लेयर कैसे फॉर्म से गुजर रहे हैं, कौन कितना रन बना रहे हैं, कौन कितना विकेट ले रहे हैं, सारा कुछ दोस्तों डिटेल में बताऊंगा। और इस मैच में कौन कितना विकेट्स ले सकते हैं, किनको आप की प्लेयर मान सकते हैं और किनको अपने अपने हेड टू हेड में, और दोस्तों किनको आप जीएल में रखेंगे। तो सारा कुछ दोस्तों इस वीडियो में मैं बताने वाला हूं आपको, तो पूरे वीडियो में बने रहेंगे। ये वीडियो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाली है दोस्तों। और वीडियो के अंत में आपको एक हेड टू हेड की टीम मिलेगी और दोस्तों एक आपको जीएल की टीम मिलेगी। तो जीएल की टीम मिलेगी दोस्तों आपको इस टीम में, तो इस टीम को आपको लगानी है और दोस्तों इस टीम से आप जीएल जीत सकते हैं। तो अब चलते हैं, आपको हेड टू हेड की मैं टीम दिखाता है, ये हेड टू हेड की टीम है, इसको भी मैं लास्ट में दिखाऊंगा। दो टीम आपको मिलेगी इस वीडियो में, तो पूरे वीडियो में बने रहेंगे दोस्तों। तो चलता हूँ वन बाय वन पूरी एनालिसिस समझाता हूँ। और एक बात दोस्तों, अगर हमारे चैनल में आप पहली बार आए होंगे तो चैनल को SUBSCRIBE किए बिना ना जाएंगे। इस चैनल में आपको 100% winning team भी मिलती है। और दोस्तों आपको टेलीग्राम पे भी ज्वाइन हो जाना, नीचे डिस्क्रिप्शन पे टेलीग्राम ग्रुप का भी लिंक होगा। तो ये मैच आपको पता है कि 5 अक्टूबर को होगा, जो कि कल का दिन है। तो कल साढ़े सात बजे ये मैच स्टार्ट होगा। शारजाह क्रिकेट ग्राउंड पे ये मैच होगा दोस्तों, जिसको छोटा ग्राउंड माना जाता है। लेकिन इस फेज टू के आईपीएल में यहाँ पे कुछ रन अच्छे खासे नहीं बन रहे हैं, लेकिन दोस्तों विकेट ज़्यादा गिर रहे हैं। वो ध्यान में रखेंगे कि विकेट्स ज़्यादा गिर रहे हैं तो आप बॉलर को ज़्यादा प्रेफरेंस कर सकते हैं, या फिर दोस्तों ऑलराउंडर को। दोनों ही तरफ से ऑलराउंडर बेस्ट बेस्ट हैं तो उनको भी आप अपने टीम में रख सकते हैं। बॉलिंग को फेवर कर रहा है फिफ्टी परसेंट और बैटिंग को फेवर कर रहा है फिफ्टी परसेंट। पेसर को यहाँ पे सिक्सटी फाइव परसेंट की सपोर्ट है और स्पिनर की थर्टी फाइव परसेंट की सपोर्ट है। ओवरऑल आपको बैलेंस पिच देखने को मिलेगा। तो आपको बॉलिंग थोड़ा सा ज़्यादा लेना है या फिर दोस्तों बैटिंग को मतलब फीपर फेवर करके आप टीम बनाएंगे तो थोड़ा सा आप असमंजस में मतलब दुविधा में हो सकते हैं। और तो आप नहीं तो दोस्तों आप बीच के मतलब जो ऑलराउंडर बोलते हैं जिनको, उनको अपने टीम में रखेंगे तो आपको फ़ायदा ज़रूर होगा दोस्तों। अब चलते हैं, आपको इस वेदर की बात बता दें तो वेदर दोस्तों ब्रोकन क्लाउड होगी और टेम्परेचर आपकी thirty six point four six की होगी इस मैच में। अभी तक दोस्तों छः मुकाबले यहाँ पर खेले जा चुके हैं, जिसमें से सीएसके ने सीएसके ने दोस्तों यहाँ पे आरसीबी ने एक सौ चौंसठ रनों का पारी खेला है, हाईएस्ट स्कोर का सात विकेट के नुकसान पे।
और एसआरएच ने 120 रनों का पारी खेला है, सात विकेट के नुकसान पे चार मैच चेजिंग टीम जीती है और दो मैच पहले बैटिंग करने वाली टीम जीती है दोस्तों। अब बात कर लेते हैं इस ग्राउंड पे कौन से प्लेयर कैसे परफॉर्मेंस करते हैं। तो दोस्तों क्विंटन डिकॉक चार मुकाबले इस ग्राउंड पे खेले हैं जिनका रन रेट 39.3 का है और स्ट्राइक रेट 14662 का है। सैमसन ने तीन मैच खेले हैं, चौवन पॉइंट पाँच का इनका स्ट्राइक रेट है और 197 का इनका, 97 नहीं है दोस्तों, गलती से यहाँ 97 लिखा चुका है, तो इनका स्ट्राइक रेट है दोस्तों 167 का स्ट्राइक रेट रहता है। तो 167 का इनका स्ट्राइक रेट रहता है। तेवतिया तीन मुकाबले खेले हैं, 33.9 से ही रन बनाते हैं और 148 का इनका स्ट्राइक रेट है। ईशान किशन ने तीन मुकाबले खेले हैं, 44.2 का इनका जो रन बनाने का औसत है और 146 का पॉइंट टू का इनका स्ट्राइक रेट है। हालांकि इस मैच में ये नहीं खेलेंगे, पिछले मुकाबले में दो मुकाबले से ये नहीं खेल रहे हैं। जायसवाल चार मुकाबले खेले हैं, 20 का इनका औसत है और 130.61 का इनका आपका स्ट्राइक रेट रहता है। हालांकि दोस्तों बहुत ही बेहतरीन फॉर्म में यशस्वी जायसवाल हैं तो वो ध्यान में रखेंगे। रोहित शर्मा फॉर्म में नहीं है, लेकिन इस ग्राउंड पे चार मुकाबले खेले हैं, 25.6 का इनका स्ट्राइक रेट मतलब रन रेट है और 128.00 का इनका रन स्ट्राइक रेट है। पोलार्ड तीन मुकाबले खेले हैं, 22 रनों का इनका औसतन रन है और एक सौ तिहत्तर पॉइंट पंद्रह का इनका स्ट्राइक रेट है। तो स्ट्राइक रेट अच्छा है दोस्तों, अगर जल्दी आएंगे तो ये आपके लिए बेहतर हो सकते हैं। अब बात करते हैं दोस्तों बॉलर की। तो bowler Trent Boult, Trent Boult तो दो मुकाबले खेले हैं, 2.3 से ये विकेट लेते हैं हर मैच में और 5.76 का इनका इकोनॉमी रहता है। सकरिया की बात करें दोस्तों, चेतन सकरिया चार मुकाबले खेले हैं, 1 विकेट लेने की इनकी क्षमता है और 9 इकोनॉमी इनका है, पर मैच में 9.5 तक का रन देते हैं। करुणाल पांड्या चार मुकाबले 0.5 का इनका विकेट लेने का औसत है और 8 इनका रन देने का इकोनॉमी है। राहुल तेवतिया तीन मुकाबले 1.3 का इनका विकेट टेकिंग एबिलिटी है और 8 इनका इकोनॉमी है। बुमराह तीन मुकाबले और 1.7 का इनका विकेट इकोनॉमी और 8 इनका इकोनॉमी है दोस्तों। तो वो ध्यान में रखकर अपना टीम बनाएंगे। यहाँ से आपको समझ में आएगा कि इस पिच पे कौन चल सकते हैं दोस्तों। अब चलते हैं टीम कंपेरिजन करके बताते हैं आपको। तो पाँच मैचों के रिसेंट की मुकाबले की बात करें तो एमआई मात्र दो ही बार विनर रही है और आरआर तीन बार विनर रही है रिसेंट के पाँच मुकाबले में। इस आईपीएल में जो पहला मुकाबला खेले गए थे इन दोनों के बीच में, वहाँ पर दोस्तों एमआई विनर रही थी। ऑल ओवर की बात करें 24 मुकाबले ये खेले हैं अभी तक, आपस में 12 मुकाबले एमआई और 11 मुकाबले आरआर जीती है और एक मुकाबले नो रिजल्ट रहा है दोस्तों। रिसेंट के पांच मुकाबले जो फेज टू के खेले जा चुके हैं इन दोनों के इन दोनों के द्वारा किन्हीं के भी साथ में, तो दोस्तों वहाँ पे दो बार विनर रही है आरआर और एक बार विनर रही है मात्र एमआई। एमआई का इस साल बहुत ही प्रदर्शन खराब है, वो ध्यान में रखेंगे। पिछला मैच आरआर जीत कर आ रही है और एमआई हार कर आ रही है। अब बात कर लेते हैं दोस्तों आईपीएल के रिकॉर्ड्स के बारे में, मतलब ये पॉइंट टेबल पे कहाँ पे हैं। तो एमआई बारह मुकाबले खेली है, पाँच पॉइंट पाँच मैच जीती है, सात मुकाबले ये हारी है, दस पॉइंट के साथ ये सातवें नंबर पे है। और आरआर बारह मैच हारी है, मतलब बारह मैच खेली है, पाँच मुकाबले जीते हैं और सात मुकाबले के साथ मतलब सात मुकाबले ये हारे हैं, दस पॉइंट के साथ ये सिक्स्थ नंबर पे है। हालांकि दोस्तों आरआर की थोड़ी सी रन रेट अच्छा है। तो दोस्तों अब बात कर ले चांसेस, तो क्वालिफाई तीन टीम तो कर चुके हैं और एक टीम मतलब एक जो क्वालिफायर हैं चौथे नंबर के वो अभी अभी डिसाइड नहीं हुए हैं। तो ये भी दोनों ही दोनों में से कोई भी जा सकते हैं, तो दोनों ज़रूर लड़ेंगे दोस्तों। दोनों के चांसेस है जाने की प्लेऑफ में, तो वो ध्यान में रखेंगे। विनिंग चांस 48% परसेंट RR की है और 52% परसेंट यहाँ पे एमआई की है। दोनों ही बहुत तगड़ी परफॉर्मेंस देने वाले हैं इस मैच में दोस्तों, क्योंकि दोनों ही जाना चाहिए क्वाली क्वाली ऑफ में, मतलब क्वालिफायर राउंड में। स्टार स्पोर्ट में इस मैच को आप देख सकते हैं। अब बात कर लेते हैं इस मैच में कौन खेलेंगे। तो राजस्थान रॉयल्स की तरफ से Evin Lewis, Jaiswal, Sanju Samson, Shivam Dube, Glenn Phillips, David Miller, David Miller और राहुल तेवटिया, आकाश सिंह या श्रेयस गोपाल में कोई एक ही खेलेंगे। मुझे लगता है दोस्तों श्रेयस गोपाल इस मैच को खेल सकते हैं। आकाश सिंह कुछ परफॉर्मेंस नहीं किए थे पिछले मैच में, मयंक मार्कंडे भी परफॉर्मेंस नहीं किए थे, लेकिन इस मैच में वो खेलेंगे। चेतन सकरिया, मुस्तफिजुर रहमान आपको इस मैच में खेलते हुए दिख सकते हैं। अब बात करें तो दोस्तों प्लेयर परफॉर्मेंस के बारे में, तो जो इवान लुइस हैं दोस्तों वो बहुत ही अच्छे फॉर्म से गुजर रहे हैं। तीन चार मुकाबले खेले हैं, इसमें से छत्तीस, अंठावन, सत्ताईस रनों का पारी खेले, तो ये आपके लिए बेस्ट है, इनको अपने टीम में आपको रखना है एसएल से लेकर जीएल में। जायसवाल भी अच्छे फॉर्म में है दोस्तों, एक दो मुकाबले में ये जल्दी आउट हो गए, लेकिन इस मुकाबले में भी आपको जल्दी आउट होते दिख सकते हैं, तो ये थोड़े से इस मैच में रिस्की हैं, तो आप इनको वाइस कप्तान या कप्तान ना बनाएंगे, अपने टीम में सिर्फ रखेंगे। संजू सैमसन को दोस्तों अपने टीम में रखना और हो सके तो वाइस कप्तान और कप्तान बना सकते हैं, स्मॉल लीग में भी और ग्रैंड लीग में। हालांकि दोस्तों थोड़ा सा रिस्की है लेकिन बना सकते हैं। महिपाल लोमर को रिप्लेस करके शिवम दुबे को पिछला मैच में खिलाया गया, जो कि चौंसठ रनों का पारी खेलते हुए और मैच जिता दिए थे दोस्तों। हालांकि दोस्तों इस मुकाबले में ये फ्लॉप चलेंगे, लेकिन आप अपने सेफ के लिए ग्रैंड टीम में इसको रख सकते हैं। लिविंगस्टोन को हटाकर दोस्तों फिलिपी को लाया गया, जो कि अच्छे बल्लेबाज हैं और बॉलिंग भी कर पाते हैं, तो इनको भी आपको अपने टीम में रखना है दोस्तों, और हो सके तो कप्तान और वाइस कप्तान बनाना चाहिए इस प्लेयर को। ये बहुत ही अच्छे प्लेयर हैं, आपको जरूर जिता सकते हैं दोस्तों ग्रैंड लीग। रियान पराग को नहीं रखना है इनको, ना ग्रैंड लीग में ना स्मॉल लीग में दोस्तों। राहुल तेवतिया को आप रख सकते हैं अपने टीम में, हालांकि ये पिछला मुकाबले में तीन विकेट लिए हैं और उससे पहले कुछ अच्छा परफॉर्मेंस था नहीं, लेकिन विकेट्स ले पा रहे हैं दोस्तों, ये ध्यान में रखेंगे। एक या दो विकेट ले ही लेते हैं तो अपने टीम में आप इनको रख सकते हैं और कप्तान और वाइस कप्तान मत बनाइएगा दोस्तों। हालांकि आप ग्रैंड लीग में रिस्क लेकर इनको वाइस कप्तान बना सकते हैं, वाइस कप्तान बनाइए, कप्तान मत बनाइएगा। आकाश सिंह पिछला मुकाबला खेले जो कि परफॉर्मेंस नहीं है, तो इनके जगह श्रेयस गोपाल खेलेंगे। मुझे लगता है गोपाल खेलेंगे तो आप अपने टीम में रख सकते हैं, लेकिन कप्तान भी बना सकते हैं दोस्तों ग्रैंड लीग के टीम में। मार्कंडे को नहीं रखना अपने टीम में, हो सके तो ग्रैंड लीग में रखिएगा। चेतन सकरिया और मुस्तफिजुर रहमान को अपने टीम में आप रख सकते हैं स्मॉल लीग में दोस्तों, और वाइस कप्तान यहाँ पे चेतन सकरिया को आप ट्राई कर सकते हैं। तो इवान लुइस आपके की की प्लेयर इस मैच के हुए। संजू सैमसन, शिवम दुबे की प्लेयर नहीं मानेंगे दोस्तों, लेकिन रिस्की प्लेयर हैं ये।
आपके यहाँ पे ग्लेन फिलिप्स की प्लेयर हो जाएंगे, राहुल तेवटिया हो जाएंगे दोस्तों, चेतन सकरिया और मुस्तफिजुर रहमान आपको इस मैच के की प्लेयर होते हैं, तो इनको आप की प्लेयर मानकर अपना टीम बना सकते हैं दोस्तों। अब चलते हैं मुंबई के तरफ दोस्तों। तो मुंबई की तरफ से Rohit Sharma, Quinton de Kock, Surya Kumar Yadav, Saurabh Tiwary, Hardik Pandya, Kieron Pollard, Krunal Pandya, Nathan Coulter Nile, Jayant Yadav, Jasprit Bumrah और ट्रेंट बोल्ट। तो कुछ चेंजेस हो सकती है इस टीम में दोस्तों, क्योंकि ये टीम परफॉर्मेंस नहीं कर रही है अभी फिलहाल। इसी से टीम से बनाए दोस्तों, इसी प्लेयरों से बनाए जो मैं प्लेयर दे रहा हूँ। अगर एक दो चेंजेस होगी तो आपको अपडेट मैं टेलीग्राम पे कर दूंगा टॉस के बाद, उसके लिए आप बेफिक्र रहेंगे। क्विंटन डिकॉक दोस्तों जो कि बड़े फॉर्म में नहीं है, लेकिन कुछ बीस तीस रन बनाकर आपको दे रहे हैं, तो आपके लिए बेस्ट है दोस्तों, क्योंकि बेस्ट प्लेयर है, कभी भी चल सकते हैं, तो इनको अपनी टीम में आपको रखना है। और वाइस कप्तान भी स्मॉल लीग में ट्राई कर सकते हैं। रोहित शर्मा का भी वही हाल है दोस्तों, चल नहीं रहे हैं, बड़े प्लेयर हैं, कभी भी चल सकते हैं, इस मैच में चलने की संभावना पूरी रहेगी इनकी, तो इनको आप वाइस कप्तान बना सकते हैं, क्योंकि दोस्तों प्रेशर मैच में ये बहुत ही अच्छा खासा चलते हैं, तो वो ध्यान में रखेंगे, तो इनको कप्तान बना सकते हैं अपने ग्रैंड लीग के टीम में और स्मॉल लीग के टीम में भी। सूर्य कुमार यादव लंबे गैप के बाद कल मुकाबले पहले, इससे पहले मुकाबले में तैंतीस रनों का पारी खेले हैं और उससे पहले फ्लॉप थे, तो इस मैच में भी फ्लॉप रहेंगे, तो इनको आप अपने टीम में ग्रैंड लीग में रखिएगा, स्मॉल लीग में इनकी जगह नहीं बनती है। सौरभ तिवारी को इससे बढ़िया रख ले सकते हैं दोस्तों, या फिर पोलार्ड को, तो पोलार्ड को ही ट्राई करिएगा दोस्तों। सौरभ तिवारी को रखना चाहेंगे तो रख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। हार्दिक पांड्या को नहीं रखना अपने टीम में आपको, करुणाल पांड्या को उनके जगह आप रख सकते हैं, क्योंकि ये बॉलिंग भी करते हैं और जल्दी बैटिंग आ गए तो आपको बैटिंग भी करके देते हैं, तो वो ध्यान में रखेंगे। एडम मिलने की जगह कुल्टर नायल खेल रहे हैं दो मुकाबले से, जहां पे एक मुकाबले में उनको विकेट मिला है पिछला मुकाबले में, इस मुकाबले में भी आपको एक विकेट निकाल कर दे सकते हैं दोस्तों। राहुल चहर को रिप्लेस करके जयंत यादव को लाया गया, जो कि पहला मुकाबला में ग्यारह रनों का पारी और एक विकेट भी लिए हैं, तो शायद दोस्तों इस मैच में जयंत यादव ही खेलेंगे या फिर राहुल चहर आ सकते हैं, लेकिन दोस्तों परफॉर्मेंस राहुल चहर का है नहीं, तो लगता है मुझे जयंत यादव ही खेलेंगे, तो आप जयंत यादव को ही लेकर अपना टीम बनाएंगे दोस्तों। जसप्रीत बुमराह और ट्रेंट बोल्ट दोनों ही की प्लेयर रहेंगे, हालांकि दोनों को पिछला मैच में एक विकेट मिला और जसप्रीत बुमराह बहुत ही लाजवाब फॉर्म में दो तीन तीन दो एक देख रहे हैं दोस्तों, विकेट की यहाँ पे झड़ी लगा कर रखे हैं, ये आपके लिए बेस्ट ऑप्शन है वाइस कप्तान। तो की प्लेयर की बात करें दोस्तों, क्विंटन डिकॉक को की प्लेयर मान सकते हैं, हालांकि रिस्की है लेकिन मान सकते हैं। रोहित शर्मा को की प्लेयर इस मैच में मानकर चलेंगे दोस्तों। सौरभ तिवारी को मान सकते हैं, हालांकि अच्छे फॉर्म में है, ये आपको रन बनाकर दे रहे हैं। किरान पोलार्ड को मानिए दोस्तों, क्योंकि ये बॉलिंग भी कर लेते हैं और बैटिंग भी करने आ जाएंगे जल्दी, तो आपके लिए बेस्ट हो जाएंगे। और यहाँ पे जसप्रीत बुमराह, ट्रेंट बोल्ट और यहाँ पे कुल्टर नाइल को भी आप की प्लेयर मान सकते हैं। तो ये इतना सारे की प्लेयर हैं, इनको अपने टीम में रखेंगे तो आप ड्रीम टीम बनाकर अपना यहाँ पे fantasy ऐपों में हंड्रेड परसेंट विनिंग कर पाएंगे दोस्तों। तब चलते हैं जो मेरी fantasy टीम की सजेशन है हेड टू हेड और एस एल के लिए, वो जान लेते हैं। तो दोस्तों संजू सैमसन और क्विंटन डिकॉक मेरे कीपर के सेक्शन में रहेंगे, बैट्समैन के सेक्शन में रोहित शर्मा, तिवारी, लेविस और यहाँ पे जायसवाल रहेंगे। और ऑलराउंडर में दोस्तों पोलार्ड, तेवटिया और बॉलिंग के सेक्शन में जसप्रीत बुमराह, दीपक, राहुल चार दोस्तों मैंने यहाँ पे गलती से ले लिया है, यहाँ पे आप जयंत यादव को रख सकते हैं, या फिर दोस्तों यहाँ पे मुस्तफिजुर रहमान को आप रख सकते हैं, या बोल्ट तो आपके बेस्ट है लेकिन आप मैनेज नहीं कर पाएंगे दोस्तों पॉइंट को, तो वो ध्यान में रखेंगे।
चेतन सकरिया यहाँ पे आपके लिए बेस्ट रहेंगे। संजू सैमसन और जसप्रीत बुमराह आपके कप्तान और वाइस कप्तान के ऑप्शन है मेरे हेड टू हेड के टीम में और एसएल के टीम में। अब चलते हैं दोस्तों जीएल की टीम में। तो क्विंटन डिकॉक दोस्तों कप्तान है, आप यहाँ पे रोहित शर्मा को भी कप्तान बनाकर ट्राई कर सकते हैं। सूर्य कुमार यादव को मैंने इस टीम में लिया है, लुइस को लिया है दोस्तों, जैसे जायसवाल को लिया है, जायसवाल को आप यहाँ पे रिप्लेस कर सकते हैं। इनके जगह दोस्तों ग्लैन फिलिपी को आपको डालना है। और ऑलराउंडर के सेक्शन में दोस्तों किरान पोलार्ड जो कि वाइस कप्तान मेरे रहेंगे, शिवम दुबे। बॉलिंग के सेक्शन में ट्रेंट बोल्ट, जसप्रीत बुमराह, मुस्तफिजुर रहमान और कुल्टर नाइला मेरे यहाँ पे टीम में रहने वाले हैं। तो ये मेरी जीएल की टीम है दोस्तों। तो होप करता हूँ दोस्तों आपको दोनों टीम समझ में आई होगी, पूरी एनालिसिस समझ में आएगी, इतना लंबा चौड़ा एनालिसिस। तो वीडियो को लाइक करेंगे दोस्तों, आप 100% winning team बनाने वाले हैं इस मैच में और 100% विनिंग जीतेंगे दोस्तों आप मेरे, मुझे लगता है इस वीडियो का अगर पूरा आप देख लेंगे तो। तो दोस्तों आपको छः टीम वाली वीडियो भी अपलोड कर दी जाएगी सुबह, तो उसको भी आप सुबह देख लेंगे। तो मिलते हैं दोस्तों अब नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद।